हेलो दोस्तों, तो आज फिर स्वागत है मेरे YouTube channel Jay Rathore dot in पे आप लोगों का। तो आज हम लोग जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो बात करेंगे email signature के बारे में कि कैसे जो है आप अपनी बिजनेस ईमेल या gmail आईडी या फिर आउटलुक ईमेल के ऊपर आप email signature कैसे सेट कर सकते हैं, उसके बारे में हम लोग जो है सीखेंगे इस वीडियो के अंदर। क्योंकि email signature जो होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जब भी हम लोग email signature की बात करते हैं ना, तो काफ़ी सारे क्रिएटिव आइडियाज हमारे दिमाग में आने लगते हैं, लेकिन हम लोगों ने कॉमनली देखा है कि काफ़ी लोग email signature सेट नहीं कर पाते अच्छे डिजाइन्स वगैरह के अंदर, और वो जो है एक प्रोफेशनल लुक नहीं देता। तो आज हम लोग जो सीखेंगे वो यही चीज़ सीखेंगे कि कैसे आप जो है एक प्रोफेशनल email signature सेट कर सकते हैं, वो भी जो है फ्री ऑफ कॉस्ट आप सेट कर सकते हैं। तो मैं आपको एक ऐसी website के बारे में बताऊंगा आज जिसके ऊपर हम लोग जो है email signature सेट करना सीखेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। और मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक और Subscribe जरूर कर दीजिएगा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो। तो प्लीज़ मेरे चैनल पर बने रहिए। चलिए फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो है हम लोग थोड़ा सा स्क्रीन को मैं कम कर देता हूँ यहाँ पर। अब जो है हम लोग यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पे गूगल पे आने के बाद में हम लोग सर्च करेंगे email signature generator. जैसे ही आप email signature generator सर्च करेंगे, यहाँ पर आपके सामने एक website आएगी जिसका नाम है mail dash signature dot com. इसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर भी दे दूंगा, वहां से भी जो है आप लोग email signature वगैरह सेट कर सकते हैं। तो अब देखिए, सबसे पहले जो है मैं अपने ईमेल यहाँ पर आ चुका हूँ website के ऊपर। Website के ऊपर आपको अलग-अलग काफ़ी सारे फॉर्मेट यहाँ पर मिल जाते हैं जो कि आपको नीचे दिख रहे होंगे। काफ़ी सारे जो है प्रोफेशनल फॉर्मेट वगैरह सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल है। तो जैसे ये देखिए, ये वाला अपना आ रहा है, ये आ रहा है पिक्चर वाला वगैरह। तो ऐसे काफ़ी सारे जो है प्रोफेशनल आपके सामने दिखाई दे रहे होंगे। अब जो है हम लोग email signature सेट करेंगे तो सबसे पहले जैसे मुझे जो email signature पसंद आ रहा है वो ये वाला आ रहा है, और मुझे जो email signature सेट करना है वो मुझे gmail के लिए करना है। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारी चीज़ें आ रही है। आउटलुक पे भी सेट कर सकते हैं, आउटलुक 365 पे भी सेट कर सकते हैं, एप्पल ईमेल, gmail वगैरह सारी जो है ईमेल आईडी सर्विस यहाँ पर आपको मिल जाती है। अब जो है हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर फर्स्ट नेम पूछ रहा है तो आपका नेम क्या है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। और साथ ही साथ आपको जो है प्रीव्यू भी सामने के सामने दिख रहा है, वहाँ पे आपको पूरा सिग्नेचर प्रीव्यू के अंदर आपको दिख रहा है क्या क्या जो भी आप सेट कर रहे हैं। अब जो नाम है वो मैंने डाल दिया। अब इसके बाद में मेरी डेजिग्नेशन, जो भी डेजिग्नेशन है वो मैं यहाँ पर डाल दूंगा। उसके बाद में जो है हमारे सामने यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है ईमेल आईडी का। तो ईमेल आईडी जो भी आपकी है ईमेल आईडी आप एंटर कर दीजिए। मैं भी यहाँ पर कोई भी ईमेल आईडी एंटर कर देता हूँ। उसके बाद में आपके सामने मोबाइल नंबर का ऑप्शन आ रहा है तो मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है।
और जो भी आपका अगर कोई अल्टरनेट नंबर है तो वो भी आप एंटर कर सकते हैं। अब कंपनी डेटा का नाम आ जाता है। कंपनी डेटा के अंदर जो भी आपकी कंपनी नेम हो वो आप एंटर कर सकते हैं। डोमेन नेम आप एंटर कर सकते हैं, जो भी आपका डोमेन है। एड्रेस के अंदर आपका जो भी एड्रेस है वो आप एंटर कर सकते हैं। पिन कोड के अंदर पिन कोड एंटर कर सकते हैं। और उसके बाद में अब ग्राफिक्स का ऑप्शन आ रहा है, तो ग्राफिक्स के अंदर देखिए आपको ये पूछ रहा है फोटो यूआरएल। अगर आपके पास कोई भी फोटो वगैरह का यूआरएल हो तो वो आप एंटर कर सकते हैं, बैनर यूआरएल एंटर कर सकते हैं, बैनर लिंकिंग ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब जो है हम लोग जो है फोटो अपलोड करेंगे यहाँ पर। तो फोटो अपलोड के लिए देखिए इसकी जो गाइडलाइंस है, सबसे पहले यहाँ पर हंड्रेड बाई हंड्रेड की जो है हम लोगों को पिक्चर जो है वो रिक्वायर्ड होती है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कैनवा ओपन करेंगे। कैनवा ओपन करने के बाद में क्रिएट ए डिजाइन पे जाएंगे, कस्टम साइज पे जाएंगे और हंड्रेड बाई हंड्रेड जो है हम लोग फ्रेम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। अब मैं कोई भी एक डमी यूजर ले लेता हूँ, डमी यूजर की कोई भी पिक्चर ले लेता हूँ जिसको हम लोग जो है हंड्रेड बाई हंड्रेड के फ्रेम रेट में हम लोग यहाँ पर सेट करेंगे। तो मान लीजिए ये वाली मैंने पिक्चर ले ली, सेव इमेज पे गए हम लोग, डेस्कटॉप पे गए, देन यहाँ पर मैंने सेव कर ली और इस इमेज को जो है मैं हंड्रेड बाई हंड्रेड इस अपने वाले फ्रेम पे सेट कर देता हूँ। ये मैंने इमेज सेट कर दी और इमेज को जो है मैं डाउनलोड पे क्लिक करके पीएनजी फॉर्मेट के अंदर यहाँ पर डाउनलोड कर लेता हूँ। पीएनजी, जेपीजी जिसमें भी आप डाउनलोड करना चाहें उसमें आप कर लेते हैं। डेस्कटॉप पे जाता हूँ, आर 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 डी, तो इस इमेज का नाम मैंने आर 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 डी दे दिया है। अब हम लोग जो है यहाँ पर email signature के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर जो है हम लोग इमेज जो है वो होस्ट करेंगे सबसे पहले। तो इमेज होस्ट करने के लिए क्या चाहिए होगा, आप डायरेक्टली तो यहाँ पर इमेज अपलोड कर नहीं सकते। तो इमेज होस्ट करने के लिए सबसे पहले हम जाएंगे इमेज बी बी डॉट कॉम, इस साइट का भी जो है मैं लिंक दे दूंगा आपको। अब यहाँ पर जो आपको वो अपनी फ़ोटो जो है वो अपलोड कर देनी है। फ़ोटो अपलोड करने के बाद में डोंट ऑटो डिलीट पे क्लिक करना है, अपलोड पे क्लिक करना है। अपलोड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे हैं। तो यहाँ पर हमें जो चाहिए वो चाहिए H T M L thumbnail link. तो थंबनेल लिंक पे कॉपी करेंगे और इसमें से सिर्फ ये वाला जो यू आर एल है ये ओनली यहाँ से यहाँ तक, ये पूरा कॉपी हो रहा है, मैं कर लेता हूँ, फिर वहाँ पे जो है हटा देंगे इसको। अब जो हम लोगों को जो रखना है वो एच टी टी पी एस से रखना है और जो हमारी इमेज का नाम है R R D P N G वहाँ तक हम लोगों को रखना है। तो ये देखिए ये इमेज अपलोड हो गई मेरी। इमेज अपलोड होने के बाद में बैनर भी सेम इसी टाइप से आप अपलोड कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे चाहिए जैसे जो बैनर आ रहा था नीचे, मान लीजिए मैं बैनर डाल देता हूँ website डिजाइन बैनर, मैं website डिजाइन का कोई एक बैनर ऐड कर देता हूँ यहाँ पर। मान लीजिए ये वाला बैनर जो है हम लोग अपलोड कर देते हैं।
तो बैनर अपलोड करने का भी सेम तरीका है, एफ एफ डी। अब जो है बैनर हम लोग अपलोड करेंगे, सेम वही साइट है अपनी इमेज बी बी डॉट कॉम करके, और यहाँ पर आपको पिक्चर अपलोड करनी है। देन उसके बाद में don't auto delete, auto delete अगर कर देंगे आप इनेबल तो फिर ऑटोमेटिकली ये डिलीट हो जाएगा। तो अब हम लोग थंबनेल लिंक वही फॉर्मेट जो है वो कॉपी करेंगे और यहाँ पे जो है मैंने बैनर यूआरएल पेस्ट कर दिया। अब जो है हम लोग ये टैग्स हटा देंगे यहाँ से। तो ये देखिए मेरा बैनर आ गया। तो बैनर जो है हम लोगों को जो चाहिए तीन सौ अठहत्तर बाई अस्सी पिक्सल का, तो उसको आप कैनवा के थ्रू वैसे ही सेट कर ही लेंगे जैसे मैंने अभी ऑलरेडी बताया था। यहाँ पे बैनर पे जो है आप कोई भी लिंक वगैरह दे सकते हैं, जैसे आपकी website वगैरह का लिंक हो गया या फिर कुछ भी हो गया तो वो आप दे सकते हैं। तो कोई भी इस पर क्लिक करेगा तो डायरेक्टली उस पर वो रिडायरेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में जो है यहाँ पर हमारा ये आ जाता है डिस्क्लेमर टेक्स्ट, तो ये आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं अगर आपको कुछ भी यहाँ पर मेंशन करना है। स्टाइल पे आने के बाद में यहाँ पे कलर कॉम्बिनेशन का है, तो यहाँ से आप कलर कॉम्बिनेशन वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे जो है अपने सोशल मीडिया आइकन्स वगैरह यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या करना है, अप्लाई योर सिग्नेचर। अगर आपको हमेशा ये डिटेल्स जो है रिमेंबर रखनी है तो रिमेंबर माई डिटेल्स पे क्लिक कर देना है। तो उससे क्या होगा, जब भी आप कोई डिजाइन वगैरह सेलेक्ट करेंगे या स्विच करेंगे तो आपकी डिटेल्स यहाँ पर सेव रहेगी। अप्लाई पे क्लिक करेंगे, पर्सनल डेटा वगैरह ये सब कुछ आएगी, शो सिग्नेचर प्रीव्यू। तो ये देखिए मेरा सिग्नेचर जो है वो कुछ इस टाइप का मेरा रेडी हो गया है। अप्लाई पर सिग्नेचर पर क्लिक करेंगे। अब ये बोल रहा है स्टेप्स टू अप्लाई सिग्नेचर। तो सबसे पहले क्या देखना है, don't have plain text mode और डिसेबल इट. तो प्लेन टेक्स्ट मोड जो होता है वो क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूँ। जब भी हम लोग कोई मेल वगैरह करते हैं तो हम लोग कई बार प्लेन टेक्स्ट को इनेबल कर लेते हैं, तो वो इनेबल नहीं होनी चाहिए आपकी। तो मैं एक बार अपनी किसी दूसरी ईमेल आईडी पे सेटअप करके दिखाता हूँ आपको जिसमें ईमेल सिग्नेचर ऑलरेडी नहीं है। तो यहाँ पे कंपोज पे गए और एक बार मैं यहीं पे पेस्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए मेरा पूरा ईमेल सिग्नेचर जो है कम्प्लीटली आ चुका है। एक तो डायरेक्टली आप जो है पेस्ट करके यूज कर सकते हैं। दूसरा क्या सीन है, सेटिंग पे जाएंगे आप, सी ऑल सेटिंग्स पे जाएंगे। सी ऑल सेटिंग्स पे जैसे ही जाने के बाद में आप नीचे यहाँ पर आते हैं तो नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है नो सिग्नेचर का। तो यहाँ पे सिग्नेचर पे आप क्रिएट न्यू पे क्लिक करेंगे, अपने सिग्नेचर को नाम देंगे जो भी आपका सिग्नेचर का नाम है। क्रिएट करने के बाद में अब हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे सिग्नेचर जो है पेस्ट करना है अपना। तो ये मेरा सिग्नेचर पेस्ट हो गया।
उसके बाद में अब हमको क्या करना है, सिग्नेचर डिफ़ॉल्ट, मतलब न्यू ईमेल के लिए आपको कौन सा सिग्नेचर सेट करना है। तो मेरा ये जो मैंने नाम दिया था वो सिग्नेचर सेट करना है। रिप्लाई के लिए कौन सा करना है, तो मुझे रिप्लाई के लिए भी यही सिग्नेचर रखना है, ठीक है। इंसर्ट सिग्नेचर बिफोर कोटेड टेक्स्ट और रिमूव द लाइन. तो ये कंप्लीट होने के बाद में आपको सेव पे क्लिक करना है। सेव पे क्लिक करने के बाद में अब हम लोग रिलोड करते हैं ईमेल इनबॉक्स को, और अब जो है मैं कंपोज पे क्लिक करता हूँ। तो ये देखिए मेरा सिग्नेचर जो है ऑलरेडी सभी मेल्स पे आ चुका है। तो मैं कभी भी किसी को मेल करूंगा तो डायरेक्टली मेरा email signature जो है वो दिख रहा है। तो इस टाइप से प्रोफेशनल ईमेल जो है वो आप भी सेटअप कर सकते हैं और आप भी जो है अपने ईमेल को कुछ प्रोफेशनल लुक दे सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इसी तरह सपोर्ट करते रहिए और कमेंट में बताइए आपको अगर कोई नए टॉपिक्स भी चाहिए तो। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.